हाथरस के चंदपा क्षेत्र में सामूहिक दुष्कर्म की पीड़िता के गांव को आज मीडिया के लिए खोल दिया गया है। बीते कुछ दिनों से पूरे गांव में बैरिकेडिंग थी और मीडिया का प्रवेश भी वर्जित था। हालांकि प्रशासन ने यह अनुमति सिर्फ मीडिया को दी है, यानी राजनेता आदि गांव में नहीं जा सकते। इसी दौरान परिवार ने दिया चौंकाने वाला बयान, वे नहीं जाएंगे, पता नहीं कौन था वो। पीड़िता के परिवार ने चौंकाने वाला बयान देते हुए कहा कि वह उस अस्थियों को लेने नहीं जाएंगे जिसे मंगलवार की रात को देर रात पुलिस ने जलाया था। उनका कहना है कि हम नहीं जानते वो किसकी अस्थियां थी, हमें तो हमारी बेटी का चेहरा तक नहीं दिखाया गया। उत्तर प्रदेश के कांग्रेस अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू को उनके लखनऊ स्थित बहुखंडी आवास में नजरबंद कर दिया गया है। शुक्रवार देर रात ही उनके घर के बाहर बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दिया गया था। उन्हें कहीं भी जाने नहीं दिया जा रहा है। पुलिस का कहना है कि उनकी सुरक्षा के लिए यह कदम उठाया गया है। ए एन आई को दिए गए बयान में लल्लू ने बताया कि मुझे घर में नजरबंद कर दिया गया है। उन्होंने पूछा कि आखिर ये सरकार क्या छुपाना चाहती है। प्रदेश में महिलाएं असुरक्षित हैं, कानूनी व्यवस्था पूरी तरह ध्वस्त हो चुकी है और अब सरकार विरोध की आवाज भी दबाना चाहती है। दरअसल प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष हाथरस जा रहे थे, जिसे देखते हुए प्रशासन ने उन्हें नजरबंद कर दिया है। वाराणसी में कोरोना का ग्राफ एक बार फिर तेजी से बढ़ने लगा है। शुक्रवार को कोरोना की चपेट में जिला मलेरिया अधिकारी के साथ ही सी एम ओ ऑफिस के तीन लोग संक्रमित हुए। इसके अलावा police line, D L W, उनतीस G T C समेत अलग अलग जगह से कुल दो सौ लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई। बी एच यू में भर्ती दो महिलाओं समेत चार लोगों की मौत होने के साथ अब तक मरने वालों का आंकड़ा दो सौ चौबीस पहुंच गया है। स्वास्थ्य विभाग को शुक्रवार को पैंतीस सौ पंद्रह सैंपल की रिपोर्ट स्वास्थ्य मिली, जबकि अलग अलग जगह से कुल चार हजार सत्तर लोगों के सैंपल लिए गए। रोटोमैक कंपनी के मालिक विक्रम कोठारी और फ्रॉस्ट इंटरनेशनल के मुखिया उदय देसाई की कंपनियों का ऑडिट सी ए सुधींद्र जैन और सी ए जे एन शर्मा की फर्में करती थी। ये फर्में अपनी विश्वसनीयता की वजह से शहर ही नहीं बल्कि देश में अच्छा रुतबा रखती हैं। इसके बावजूद इनके काबिल सी ए कोठारी और देसाई की संयुक्त रूप से आठ हजार करोड़ रुपए की धोखाधड़ी नहीं पकड़ पाए। सी ए फर्मों की इस नाकामी पर कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय के तहत आते सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस ने इन दोनों समेत चार सी ए को आरोपी बनाया है। आरोपी चारों सी ई ओ को कंपनी मामले की सुनवाई के लिए गठित विशेष अदालत से जमानत मिल गई है। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी पी एम ए वाई के अंतर्गत अब नौ मीटर चौड़ी सड़क पर भी ई डब्ल्यू एस श्रेणी के आवास बनेंगे। अब तक सिर्फ बारह मीटर चौड़ी सड़क की बाध्यता थी। इसके लिए आवास विभाग ने संशोधित नीति जारी कर दी है। इसमें पी एम ए वाई के अफोर्डेबल सबके लिए आवास और ई डब्ल्यू एस श्रेणी के मकानों के मानक में भी खास रियायत दी गई है। हालांकि इसमें आवंटित आवास को तुरंत बेचने की व्यवस्था को खत्म कर दिया गया है। अब मूल आवंटी न्यूनतम पांच साल के बाद ही आवंटित आवास को बेच सकेगा। संशोधित नीति के मुताबिक न्यूनतम सड़कों के लिए नौ मीटर की चौड़ाई का मानक सिर्फ दो हेक्टेयर के क्षेत्रफल वाली आवासीय योजना में ही लागू होगा।
मुरादाबाद स्थित doctor B R Ambedkar police अकादमी में शनिवार को दीक्षांत समारोह के बाद तीस डिप्टी एस पी उत्तर प्रदेश का हिस्सा बन गए। मुख्य अतिथि डी जी ट्रेनिंग सुजान वीर ने सत्यनिष्ठा की शपथ दिलाई। सर्वांग सर्वोत्तम रहे कैडेट को मुख्य अतिथि ने सम्मानित किया। एक साल की ट्रेनिंग पूरी करने के बाद शनिवार को तीस डिप्टी एस पी दीक्षांत समारोह का हिस्सा बने, जिसमें पांच महिला डी एस पी हैं। इस दौरान मुख्य अतिथि ने परेड की सलामी ली और सभी डिप्टी एस पी के उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए शुभकामनाएं दी। दीक्षांत समारोह में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी शामिल हुए। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी शनिवार को वाराणसी पहुंच गई। इसके बाद वह सर्किट हाउस में पहुंची, जहां सपा महिला कार्यकर्ताओं ने हाथरस मामले को लेकर विरोध प्रदर्शन किया। इसके बाद उन्हें मनाने के लिए भाजपा विधायक सौरभ श्रीवास्तव बाहर आए। काफी देर तक विधायक ने महिला कार्यकर्ताओं को मनाने की कोशिश की, लेकिन महिलाओं का विरोध प्रदर्शन जारी रहा। इस बीच स्मृति ईरानी सर्किट हाउस से बाहर कार्यकर्ताओं को मनाने के लिए आई और कार्यकर्ताओं को अंदर लेकर चली गई। सर्किट हाउस में उन्होंने महिला कार्यकर्ताओं से बातचीत की। हाथरस के चंदपा थाना क्षेत्र की अनुसूचित जाति की बिटिया के दुष्कर्म व हत्या के आरोप में जेल भेजे गए युवकों के समर्थन में शुक्रवार को स्वर्ण समाज का आक्रोश सामने आ गया। धनीपुर मंडी के पास स्वर्ण समाज के लोगों ने हाथरस के भाजपा सांसद राजवीर दिलेर का पुतला फूका, उन पर जातिगत राजनीति करने के आरोप लगाए। प्रदर्शन कर रहे लोगों का आरोप है कि हाथरस सांसद का मुद्दा बिटिया को न्याय दिलाना नहीं बल्कि स्वर्ण समाज को बदनाम करना है। इस दौरान हाथरस सांसद मुर्दाबाद के नारे भी लगे। प्रदर्शन करने वालों ने कहा कि युवकों को गलत फंसाया जा रहा है, इस मामले की सी बी आई जांच होनी चाहिए। उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में करोड़पति थानेदार अधिकारियों के रडार पर आ गए हैं। शुरुआती तौर पर छह ऐसे दरोगा और इंस्पेक्टरों की संपत्ति जांच के घेरे में है, जिन्होंने चार पांच साल की थानेदारी में पेट्रोल पंप, आलिशान कोठियां और कीमती जमीन खरीद ली। पत्नी के अलावा रिश्तेदारों के नाम पर भी संपत्तियां बना ली हैं। हस्तिनापुर के निलंबित थाना अध्यक्ष धर्मेंद्र सिंह का आलिशान फार्म हाउस और पौष शास्त्री नगर इलाके में फ्लैट है। इसका खुलासा होने के बाद जिले के ऐसे थानेदारों की भी तलाश शुरू हो गई है जिन्होंने आय से अधिक संपत्ति अर्जित की है। बताया जा रहा है कि थानेदार बनने से पहले दरोगा और इंस्पेक्टर की हालत सामान्य थी। विजयदशमी के दिन देश भर में सिर्फ गोरखपुर में होने वाली ऐतिहासिक राघव शक्ति मिलन की परंपरा का निर्वहन इस बार नहीं हो सकेगा। कोरोना ने इस ऐतिहासिक कार्यक्रम पर भी ग्रहण लगा दिया है। संक्रमण से बचाव के लिए कमेटी ने इस कार्यक्रम को इस बार नहीं कराने का निर्णय लिया है। राघव शक्ति मिलन कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ अड़तालीस में स्वर्गीय मोहनलाल यादव, स्वर्गीय रामचंद्र सैनी, स्वर्गीय मेवालाल यादव एवं स्वर्गीय रघुवीर मास्टर ने राघव शक्ति मिलन कमेटी की स्थापना करके व्यवस्थित तरीके से की थी। तभी से इस परंपरा का निर्वहन निरंतर हो रहा है।
लेटेस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए देखें हमारा यूट्यूब चैनल, करें लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।